देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन था ये आपका काशी इंटीग्रल फार्मूले से रिलेटेड था। आपको जो है अच्छे तरीके से यहाँ पे काफ़ी सारे वीडियोज में भी बताया गया था काशी इंटीग्रल फार्मूला, और वहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा भी गया था, ठीक है। और जिस भी स्टूडेंट्स को काशी इंटीग्रल फार्मूला अच्छे से पता था, क्वेश्चन को सोल्व किया होगा और उसका जो आंसर है वो मिला है, ठीक है, और उसको मार्क भी मिले हैं, आंसर ही नहीं मिला है, मार्क भी मिले हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की, सॉरी थर्ड तो हो चुका, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। देखिए क्वेश्चन आपका यही पूछा गया था, यहाँ पे ये क्वेश्चन था f of z is equals to e raise to power iota pi z upon z minus one z minus two iota raise to power two, और ये जो सर्कल थी आपकी, ये आपकी पॉजिटिव ओरिएंटेड सर्कल थी, मतलब इसकी जो डायरेक्शन थी सर्कल की, वो जो सभी के सभी फार्मूले हैं वो किस पे बनाए गए हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। क्या है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनाए गए हैं। अब जब इसकी क्लॉकवाइज डायरेक्शन नहीं है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, और जो फार्मूला है वो भी हमारा एंटी क्लॉकवाइज के लिए बना है, और पॉजिटिव ओरिएंटेड सर्कल बोले या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन बोले, ठीक है, तो इसका मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज ही बोल रहा है। एंटी क्लॉकवाइज है, इसका मतलब हमें लास्ट में सोल्व करने के बाद माइनस से मल्टीप्लाई करने का काम नहीं है। अब यहाँ पे जो है जस्ट सिंपली हमें माइनस वगैरह को ध्यान में ही नहीं देना है, क्योंकि माइनस वगैरह होएगा ही नहीं। जब क्लॉकवाइज होता तब लास्ट में माइनस से मल्टीप्लाई होता, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, पॉजिटिव ओरिएंटेड सर्किल है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन दी गई है। तो यहाँ पे इसकी जो सी है, सी की जो है एब्सोल्यूट वैल्यू आपको बतानी थी, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन भी बता देते हैं, option number first one by two, option number B three by two, option number C five by two और ऑप्शन नंबर डी जो है वन, ठीक है। ऐसे ही दिया गया था ऑप्शन। अब यहाँ पे जो है देख लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन होएगा ट्रू। अब यहाँ पे देखिए पहले तो सर्कल ड्रा कर लेते हैं, सबसे पहला काम, और जब सर्कल को ड्रा करेंगे तभी हमें पता चलेगा कि जो हमारा पोल है सर्कल के अंदर लाई करता है या सर्कल के बाहर लाई करता है। सर्कल के बाहर लाई करता है तो वो जो है फंक्शन एनालिटिक फंक्शन के ऊपर वाले में चला जाएगा, और जहाँ पे पोल होएगा वहीं पे हमें जो इस फार्मूले का यूज करना है, काशी इंटीग्रल फार्मूला, और जो है पोल, पोल सर्कल के अंदर लाई करता है तभी यूज होता है, और यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी यदि हम बात करें तो इसका पोल कहाँ कहाँ पे है, वन पे है और टू आयोटा पे है, और ये जो सर्कल है जीरो पे खड़े होकर के थ्री बाई टू रेडियस की, मतलब ये है यहाँ पे थ्री बाई टू है, ये माइनस का थ्री बाई टू है, ये आपका थ्री बाई टू आयोटा है, ये माइनस का थ्री बाई टू आयोटा है, ठीक है, ये आपका जीरो जीरो है। और क्लियरली इसके ऊपर जाएंगे थोड़ा सा तो ये टू आयोटा मिलेगा, और माइनस का जो टू आयोटा होगा ये नीचे आएगा। तो क्लियरली यदि हम टू आयोटा की बात करें तो ये टू टाइम रिपीट होता है, बट ये जो वैल्यू है वो कहाँ पे लाई करती है, इस सर्कल के बाहर लाई करती है।
और z is equals to जो वन है ये 1.5 है तो वन तो इसके अंदर ही रहेगा, मतलब सर्कल के अंदर सिर्फ और सिर्फ z is equals to one lie करता है। मतलब यहाँ पे यदि हम एनालिटिक फंक्शन की बात करें तो जो एनालिटिक फंक्शन है वो हमारा कौन कौन सा हो जाएगा, e की power iota pi z upon z minus two iota की पावर टू। ठीक है, z is equals to one पे पोल है, इसका मतलब इसका जो वैल्यू होएगा इंटीग्रेशन, मतलब इसके इंटीग्रल की वैल्यू क्या है, इसके इंटीग्रेशन की जो वैल्यू होगी वो आपको क्या मिल जाएगी, integration mod z is equals to three by two e की power iota pi z upon z minus two iota की power two into one upon z minus one, इसके ऊपर पोल है, इंटू डी जेड की जो वैल्यू होगी ये आपको मिल जाएगी two pi iota into f of z naught. क्या है, एफ ऑफ जेड नोट, और जेड नोट क्या है, z is equals to one पे, तो यहाँ पे जो है एफ ऑफ वन हो जाएगा। मतलब जो सी है वो एफ ऑफ वन है, क्या है, जो सी है ये आपका एफ ऑफ वन है। पहले सी निकालिए और सी की एब्सोल्यूट वैल्यू, that means ये mod c is equals to पूछ रहा है, क्या है, सी तो ये है बट मोड सी पूछ रहा है, और ये फंक्शन ये है, इसके अंदर यदि हम वन पुट करें तो ई की power iota pi upon one minus two iota की पावर टू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है ये हो गया। अब ई की पावर आयोटा पाई की जो वैल्यू है ये क्या मिलेगी आपको, और यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है इसकी, क्या है इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी absolute value that means mod of e की power iota pi upon one minus two iota की पावर टू की एब्सोल्यूट वैल्यू। अब ई की पावर आयोटा पाई की एब्सोल्यूट वैल्यू चाहे वो माइनस आए चाहे वो पॉजिटिव आए तो पॉजिटिव ही बनेगी। ठीक है, तो ये कोस पाई की value minus one, sine pi zero, तो ये होएगा माइनस वन। फिलहाल जो इसकी वैल्यू है मॉडुलस में रखी गई है, मतलब इसका मान वन हो जाएगा, क्या है वन हो जाएगा। और यहाँ पे इसको क्या कर लेते हैं, वन माइनस टू आयोटा है तो वन प्लस टू आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या है ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, और इसको जो है एब्सोल्यूट वैल्यू की पावर टू बाहर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा क्या, one plus two iota upon one minus two iota, one plus two iota a square minus b square four iota square plus का कर देगा, इसकी पावर टू है, इसकी पावर टू है। तो यहाँ पे देखिए mod z is equal to क्या होता है, under root x square plus y square, जहाँ पे एक्स क्या है, जेड जो पॉइंट था एक्स प्लस आयोटा वाई, उसका रियल पार्ट है एक्स और जेड का इमेजिनरी पार्ट है वाई। तो ये क्या है, रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा क्या, अब इसकी पावर यदि हम टू कर दें, क्या है इसकी पावर टू कर दें, तो ये हो जाएगा x square plus y square, क्या है, और इसकी पावर तो टू लिखी गई है और इसका रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, यही चीज़ तो सेम टू सेम डिक्टो बन गई। और यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, रियल पार्ट इसका क्या हो जाएगा one by five, imaginary part क्या हो जाएगा टू बाई फाइव, मतलब ये वन बाई फाइव की power two plus imaginary part two by five की पावर टू, तो ये हो जाएगा one by five plus two two जा four by sorry five five जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका five upon twenty five, five five जा ट्वेंटी फाइव, वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई फाइव। और चलिए एक ऑप्शन में वन बाई फाइव डाल देते हैं, क्या है वन बाई फाइव डाल देते हैं, तो ये जो वन बाई फाइव आपका किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्या है, यही आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो ऑप्शन ए बी और डी है जिस भी ऑप्शन में रहेगा वन बाई फाइव वही ट्रू हो जाएगा, जिसमें नहीं होगा वो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि पार्ट बी का क्वेश्चन था। और यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू पूछी गई थी सी की, तो इस तरीके से हमने फाइंड आउट कर दिया है, ठीक है। ओके, I hope आपने भी जो है इसको अच्छे से इसी तरीके से सोल्व किया है। अब एक क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं। ये क्वेश्चन भी आपकी आइगन वैल्यू के ऊपर डिपेंड है। क्या है, आइगन वैल्यू यहाँ पे दी गई है और ए दी गई है, ए की आइगन वैल्यू और बी की जो है मैट्रिक्स बनाई गई है, और ए के करस्पॉन्डिंग बी की भी आप आइगन वैल्यू निकाल देंगे, और निकालने के बाद ट्रेस पूछा गया था आपसे ए प्लस बी का, क्या है ट्रेस आपसे पूछा गया था ए प्लस बी का। ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। देखिए क्वेश्चन यही था, क्या कहा गया था आपसे कि ए जो है फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है और इस मैट्रिक्स की जो आइगन वैल्यू है हमें ए किस तरीके से है, मैट्रिक्स क्या है वो नहीं पता, बट इसकी आइगन वैल्यू हमें पता है। ए की जब हमें आइगन वैल्यू पता है, इसके हर एक आइगन वैल्यू के करस्पॉन्डिंग बी की भी हम क्या कर देंगे, आइगन वैल्यू फाइंड आउट कर देंगे। आइगन वैल्यू ए और बी की मिल जाएगी तो यहाँ पे क्या है, ए प्लस बी का जो है आइगन वैल्यू निकाल लेंगे। जब ए प्लस बी की आइगन वैल्यू मिल जाएगी तो उसका ट्रेस जो है हम क्या कर देंगे, सम कर देंगे। क्या है, सम कर देंगे, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे ए की दे रखी है, अब यहाँ पे बी की किसके करस्पॉन्डिंग, माइनस वन की करस्पॉन्डिंग, that means ये हो जाएगा माइनस वन की power four minus five into minus one की पावर टू प्लस का फाइव, तो ये क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे चाहे माइनस वन का करें चाहे प्लस का वन का करें सेम आंसर देगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन की power four that means one minus five plus five value आएगी वन, और यहाँ पे जो है वन के करस्पॉन्डिंग यदि हम करेंगे तो यहाँ पे भी वन आएगा, फिर से वन है तो इसकी करस्पॉन्डिंग देखेंगे तो फिर से वन आएगा। अब यहाँ पे देखिए किसके करस्पॉन्डिंग कर देते हैं, बी माइनस टू, मतलब अब यहाँ पे ए की वैल्यू क्या रखी जाएगी, माइनस टू रखी जाएगी, माइनस टू की power four minus five into minus two की power two plus five, two to जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, माइनस टू टू जा फोर फाइव जा ट्वेंटी, प्लस का five, twenty one minus twenty value one. तो ये रहा ए की आइगन वैल्यू माइनस वन है, उसके करस्पॉन्डिंग बी की आइगन वैल्यू वन है, ठीक है। जब आइगन वैल्यू वन है तो उसके करस्पॉन्डिंग सब वन आ गया। अब यहाँ पे ए प्लस बी की अलग अलग निकाल देते हैं, क्या है ए प्लस बी की, जब आइगन वैल्यू वन है ए की, जब माइनस सॉरी माइनस वन है, वन है, वन है और माइनस टू है, तो दोनों का सम कर देते हैं, उसके करस्पॉन्डिंग वाला ही ऐड होगा, ठीक है, जल्दबाजी मत करिएगा। ये आया है वन, ठीक है, one minus one zero, one plus one two, one plus one two, minus two plus one minus one, ठीक है। अब क्या करना है, अब क्या करना है, अब जो है इसका ट्रेस फाइंड आउट कर देना है। क्या है, इसका ट्रेस निकाल देना है। Trace A plus B, sum of eigen value क्या है, सम ऑफ आइगन वैल्यू, तो ये हो जाएगा zero plus two plus two, और फिर यहाँ पे जो है तो ये क्या हो जाएगा, फोर माइनस वन वैल्यू क्या आ जाएगी इसके ट्रेस की, थ्री हो जाएगी। थ्री जिस भी ऑप्शन में होगा वही आपका ट्रू आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपने जो हमने क्वेश्चन ये सभी बताए हैं आपने भी इसी तरीके से सोल्व किया है और जो अपना नंबर है वो अच्छे से आप भी गेन करेंगे, ठीक है। जब अच्छे से किया होगा तभी आपको मार्क मिलेगा, चाहे वो पार्ट बी का क्वेश्चन हो चाहे वो पार्ट सी का क्वेश्चन हो। पार्ट सी में तो जो है और भी थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है, हर एक ऑप्शन को बारी बारी से चेक करना होता है, बट पार्ट बी में जो है इजी है, जो आपका आंसर आ गया उसी को फिल कर दीजिए, बाकी आपके रॉन्ग ऑप्शन हो जाएंगे, ठीक है। एक ही चेक करना होता है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा रहेगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा। क्या है next question, question number six रहेगा। और ये जो क्वेश्चन है ये आपका पी, पीडी से है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन से है। क्या है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन से है। और ये क्वेश्चन अच्छा है क्वेश्चन। अब यहाँ पे जो है क्वेश्चन ये था सिक्स्थ है, और ये था आपका curly u by curly x. Condition दी गई थी आपको you x zero पे साइन एक्स, ठीक है। और आपसे पूछा गया था किसकी value, u zero at the point one पे, ठीक है।
क्या है ये आपके पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन था और ये आपसे जो है पूछा गया था, ठीक है। और जो गिवन था वो आपको इस तरीके से नहीं, किस तरीके से गिवन था, ये था, पहले y फिर x। और एक काम करते हैं, इसको क्या कर देते हैं, इसको तुमने सिर्फ आगे और पीछे लिखा है ना, और यहाँ पे क्या होता है, P P plus Q Q is equals to R होता है ना, तो यहाँ पे इसको राइट साइड में कर देते हैं, तो ये राइट साइड में करेंगे तो वन माइनस का यू हो जाएगा। क्या है, राइट साइड में करेंगे तो वन माइनस का यू हो जाएगा। लाग्रेंज ऑक्सिलरी इक्वेशन यूज होगा, d x upon P equals to d y by Q equals to d z upon R, ठीक है। पहले दूसरे को सोल्व करेंगे एक इक्वेशन मिलेगी, दूसरे और तीसरे को सोल्व करेंगे एक जो है कांस्टेंट सी टू में मिलेगा, एक सी वन में मिलेगा। ये कंडीशन अप्लाई करेंगे, सी वन सी टू के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करेंगे। रिलेशन फाइंड आउट करने के बाद सी वन सी टू की जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो वैल्यू पुटअप करेंगे। पुटअप करने के बाद यहाँ से यू की वैल्यू मिल जाएगी और जब यू की वैल्यू मिल जाएगी तो x is equals to zero रख देंगे और y is equals to one रखेंगे, जो आएगा वो हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ भी नहीं था, बट थोड़ा सा कैलकुलेशन करना चाहिए था आपको। तो यहाँ पे जो है डी एक्स अपॉन पी क्या है, माइनस का एक्स है, is equals to d y by Q क्या है, पी क्या होता है, curly u by curly x, और क्यू क्या होता है, curly u by curly y. Okay, but यहाँ पे आगे पीछे इसलिए किया गया था ताकि आप पजल हो जाएं और आगे का पीछे पीछे का आगे कर दें, आपको आंसर ना आए, और जब नहीं आएगा तो आपका टाइम भी वेस्ट होगा, आप सॉल्व भी करेंगे, आपको नंबर भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सामने वाला भी थोड़ा सा माइंड यूज करता है अपना, पहले वाई फिर एक्स, समझ रहे हैं बात को। डी वाई अपॉन क्यू का कोफिशिएंट क्या है, वन है, is equals to d u upon R का क्या है, वन माइनस का यू है। फर्स्ट टू को सोल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, minus log x is equals to y plus log C two कर दीजिए, सी वन कर दीजिए पहले, फिर सी टू करेंगे, ठीक है। ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, तो ये होएगा। और यहाँ पे जो है इसको जो है क्या कर देते हैं, माइनस हो जाएगा, क्या है, माइनस का हो जाएगा, और इसको इस साइड लेके आते हैं तो ये हो जाएगा माइनस लोग, माइनस कॉमन ले लेंगे, log m minus n, sorry minus जब कॉमन ले लेंगे लोग एम प्लस एन हो जाएगा, लोग एम इंटू एन हो जाएगा, एक्स इंटू सी वन हो जाएगा। ये होएगा आपका माइनस का वाई कर दीजिए, क्या है, माइनस का वाई कर दीजिए, माइनस से मल्टीप्लाई, और x c one is equals to क्या हो जाएगा, x into c one is equals to e की पावर माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, इसको बना दीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ओके, ठीक है, चलिए सेकेंड और थर्ड को सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा y is equals to log one minus u, और u का करेंगे तो माइनस का वन आएगा, प्लस log सी टू, क्या है, प्लस का log सी टू। तो यहाँ पे जो है माइनस हो जाएगा और इस पावर को माइनस वन यहाँ पे लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा y is equals to log c two upon one minus u हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे c two upon one minus u is equals to e की पावर वाई हो जाएगा, क्या है, ई की पावर वाई हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे यदि हम c two is equals to देखें या फिर इसको बना दीजिए डायरेक्ट इक्वेशन नंबर सेकेंड, और अभी सी वन सी टू की ज़रूरत होगी इसलिए सी वन सी टू को पहले इवेल्युएट कर दीजिए। C two is equals to one minus u into e की पावर वाई, इसको बना दीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट, यहाँ से भी इवेल्युएट कर दीजिए। तो यहाँ पे जो है ये होएगा वाई का एक्स। ठीक है, अब यहाँ पे you x zero condition दी गई थी, u x zero is equals to sine x है। ठीक है, तो यहाँ पे x is equals to t रख दीजिए, y is equals to zero रख दीजिए, और यहाँ पे यू की वैल्यू एक्स के स्थान पे टी है तो साइन टी रख दीजिए। पहले वाले में भी रखिए, सेकंड वाले में भी रखिए, और रखने के बाद सी वन सी टू के बीच में रिलेशन फाइंड आउट कर दीजिए। वहाँ से टी को और वाई को, सॉरी वाई को और यू सबको रिमूव कर दीजिए, only c one c two और कांस्टेंट टर्म में रहना चाहिए। यदि ऐसा है तो इसका मतलब आप कौन क्या कर रहे हो, सी वन सी टू के बीच में रिलेशन फाइंड आउट कर पा रहे हो। रिलेशन फाइंड आउट होगा तो सी वन सी टू की जो वैल्यू है वो पुट कर दीजिए। पुट करने के बाद एक्स की वैल्यू जीरो और वाई की वैल्यू वन रख दीजिए। ठीक है, यू की वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पे देखिए जब x is equals to t है तो c one is equals to y is equals to zero, e की power zero value one, one by t, इसको बना दीजिए। चलिए ये है, चलिए यहाँ पे आते हैं तो ये हो जाएगा c two is equals to one minus sine t और ई की पावर वाई क्या है, ई की पावर जीरो वैल्यू वन हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे टी is equals to क्या है, वन बाई सी वन है, क्या है, t is equals to one by c one है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, वन बाई सी वन। ठीक, तो ये हो जाएगा। अब सी टू की वैल्यू है क्या चीज़, ये है, तो ये हो जाएगा one minus u into e की power y is equals to one minus sine, और ये हो जाएगा वन बाई सी वन की वैल्यू क्या है, वन अपॉन है, क्या है, वन अपॉन है, तो ये हो जाएगा एक्स अपॉन ई की पावर माइनस वाई। ठीक, अब यहाँ पे देखिए x की वैल्यू क्या है, जीरो, y की वैल्यू क्या है, वन। x की जब जीरो है तो ये टोटल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। E की पावर, सॉरी साइन के एंगल में जीरो, साइन जीरो की वैल्यू जीरो। ओके, अब यहाँ पे y की वैल्यू क्या है, ये वन है, तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई ई हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है u जब उस साइड जाएगा तो ये हो जाएगा one minus one by e is equals to u. मतलब यहाँ पे जो u zero और वन की वैल्यू होगी ये आपको मिल जाएगी one minus one by e. तो यही आपका क्या हो जाएगा, जिस भी ऑप्शन में रहेगा वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ये क्वेश्चन भी पार्ट बी का ही क्वेश्चन था, या क्या है, ये क्वेश्चन भी आपके पार्ट बी का ही क्वेश्चन था। ओके, और एक क्वेश्चन जो है और है जो कि आपका, इसको हमने बताया भी है बट यहाँ पे एक बार बोर्ड पे बता देते हैं। सीओबी का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो है वहाँ पे डाउट था बट यहाँ पे अब क्लियर हो चुका है क्वेश्चन। क्या है क्वेश्चन, अब क्लियर हो चुका है। क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है। आपको जो है इंटीग्रल इक्वेशन का एक्सट्रीमल कर्व फाइंड आउट करना है, सीओबी से है, और यहाँ पे जो है I of y of x is equal to आपको दे रखा है minus one two one minus y dash square plus two x y into d x. Condition क्या है, y at the point minus one पे भी वन है, y at the point one पे भी वन है। क्या है आपका जो क्वेश्चन है वो इस तरीके से कैलकुलस ऑफ वेरिएशन से क्वेश्चन है और आपको required extremal curve find out करना है फंक्शनल का, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, यूलर लैग्रांज इक्वेशन आप यूज कीजिए। क्या है, curly f by curly y, चलिए लिख देते हैं आपके लिए। और इन सभी क्वेश्चन को यदि आप इटसेल्फ से सॉल्व करते तो जितना हम टाइम दे रहे हैं उतना टाइम देने की ज़रूरत नहीं थी, हम आपको सिर्फ समझाने के लिए इतना टाइम दे रहे हैं। Curly f by curly y minus d by d x curly f by curly y dash is equals to zero. Y का करेंगे तो ये हो जाएगा two x minus d by d x y dash के रिस्पेक्ट में minus two y dash is equals to zero. अब यहाँ पे अगेन हो जाएगा तो minus two y double dash ये हो जाएगा कैंसल आउट।
तो ये हो जाएगा x plus y double dash is equals to zero, y double dash is equals to minus x हो जाएगा। और यहाँ पे जो है y double dash x is equals to minus का एक्स है, वन टाइम इंटीग्रेशन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, minus x square by two plus a constant a. Again जो है इंटीग्रेट कर देंगे, माइनस एक्स की power three by three two जा six plus a x plus b. और यहाँ पे जो है माइनस वन पुट करेंगे तो माइनस वन पुट करने से क्या हो जाएगा, यहाँ पे y की वैल्यू वन है, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का वन बाई सिक्स प्लस ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू यहाँ पे जो है पता करनी है, x की वैल्यू माइनस का वन है प्लस का बी। इसका मतलब यहाँ से क्या हो जाएगा, a minus b is equals to one by six minus one minus five by six. ये है मान लीजिए कंडीशन जो है हमने चेंज कर दी, जीरो पॉइंट पे वन है तो यहाँ पे जो है माइनस वन पे जीरो है, क्या है माइनस वन टू वन, अब ठीक है माइनस वन पे जीरो दे रखा है तो इसका मतलब जो है माइनस वन पे जब जीरो है तो y की वैल्यू क्या है जीरो, और यहाँ पे जो है तो ये हो जाएगा प्लस का वन बाई सिक्स। ठीक है, सेकेंड इक्वेशन देखिए, सेकेंड इक्वेशन क्या हो जाएगा, वन है तो ये हो जाएगा one is equal to minus one by six plus a plus b. तो यहाँ पे ए प्लस बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स वन जा सिक्स और one seven by six, add कर देंगे two a is equal to क्या हो जाएगा एट बाई सिक्स। यहाँ पे जो है कंडीशन गलत दे रखी है, और यदि ऐसा रखेंगे तो b की वैल्यू क्या आएगी, जीरो। क्या है, b की वैल्यू जीरो आएगी, और b की वैल्यू जीरो है, वन पे वन है, तो ये हो जाएगा a की वैल्यू सेवन बाई सिक्स, क्या है सेवन बाई सिक्स, और यहाँ पे जब वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का सेवन बाई सिक्स। क्या है जो इसका आंसर आएगा y x is equals to यही क्या हो जाएगा minus x cube by six plus seven by six into x. Zero put करने पे वैल्यू जीरो है और वन पुट करने पे वैल्यू वन है, ठीक है, ओके। और ये जो है जीरो टू वन। इस तरीके से आपको जो है कैलकुलस ऑफ वेरिएशन का, क्या है कैलकुलस ऑफ वेरिएशन का भी क्वेश्चन बिल्कुल इजी था, आपको सोल्व करना चाहिए था। यदि आपने सोल्व किया है तो आपको जो है मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। और एग्जाम के अंदर जो है ना जल्दबाजी मत कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम से आप एग्जाम के अंदर जो है जो कमियां आपने इस एग्जाम में की है वो नेक्स्ट एग्जाम में मत कीजिएगा, ठीक है। और प्रिपरेशन अभी से करते रहिए, नेक्स्ट जो एग्जाम है वो जल्द ही रहने वाला है, और जो भी कमियां आपकी है वो दूर कीजिए और नेक्स्ट एग्जाम में अपना अच्छे से वर्क कीजिए ताकि आपका जो स्कोर है वो अच्छे से हो सके, ठीक है।